हाई गाईज वेल्कम बैक टू माई चैनल कैसे वो आपसा आज मैं आपके साथ निलांजनादार इंस्पाइड मेकप लुक की वीडियो शेयर करूंगी मुझे उनका यह मेकप लुक बहुत अच्छा लगा और उन्हें बहुत सिंपल वे में इतना प्यारा सा मेकप लुक किया और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज से प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं देखते हैं मैंने कैसे मेकप लुक किया है लेस्ट केट स्टार्टिट तब से पहले मैं मेरे पेस प फत्म ओने वह लगा है और मैं मेरे पेस पर लगा लूँगी ये good vibes का सीरम है रोज इप सेरम है बहुत अच्छा सेरम है गाइस कुछ-कुछ मेरे पास है सेम सेम जो ने लांजनादारने किये हैं कुछ-कुछ मैंने बना लिये हैं जैसे ये DIY वाई Eluminator मनाया है मैंने उन्होंने इस प्रिविटी का इल्उमिनेटर यूज किया है बट मेरे पास था नहीं इसके मैंने DIY बना लिया है और उसको मैं मेरे face पे लगा लूँगी इससे है जो आपके face पे है थोड़ा सा glow आ जाता है makeup बहुत अच्छा लगता है इसको लगाने के बाद और उसके बाद है जो मैं foundation लगा लूँगी मैंने आप मिलानी की foundation लिया उन्होंने भी मिलानी की foundation लिया है इस makeup लुक को करने के लिए और उसको मैं डोट डोट करके मेरे face पे लगा लूँगी यह मिलानी की foundation best foundation यह full coverage foundation है full coverage आपको कोई भी color करेक्टर की जूर्थ नहीं है अगर आप यह foundation लगाते हैं तो और देख सकते हैं आप concealer के लिए मैं आप एलेगर प्रोग कंसीलर ले रही हूं उन्होंने भी एलेगर ही लिया है concealer और उसको मैं मेरी अंडर आइस पे और जहां-जहां मेरे highlights पॉइंटर मावा में लगा लूँगी और उसके बाद एक beauty blender की health से मैं इसको blend कर लूँगी और इसके बाद मैं loose powder से इसको सेट कर लूँगी आप यह makeup है जो किसी भी पार्टी फंक्शन में कर सकते हैं बहुत ही प्यारा है यह makeup लोग आप ट्राइ कर सकते हैं इसको और उसके बाद है जो मैं blush लगाऊंगी अपने चीक्स पे उनोन चीक्स पे ऑंड नौस पे जो ब्लश लगाया हुआ है तो मैं भी चीक्स पे लगा लूँगी ब्लश देख सकते हां हुआ मैं साथ-साथ मेई फोन उनको देख भी रही थी यहां उन्हें कैसा कैसा मेंकप किया है और फौलो कर रहे थी उनके मेकप को जा सेपने नेक्स मैं करूंगे इक कानटॉरिंग क्योंकि उन्होंने बलश के बाद भी अपनी पेस्ट को इस लिए विए इसलिए मैं कानटॉरिंग करूंगी पाद के बाद है जो मैं हाइलाइटर लगा लूँगी एक प्रेश की हैल्प से इसके बाद में मेकप को सेट कर लूँगी सेटिंग स्प्रेश से इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं आई मेकर रड़ को फिल करेंगी ब्रokolısı करब हैं था अन्हें अवह कंप्लीट किया था जो में वूइन सब्साइब करेंगी प्रेश की हायल इसके बाद आय मेकप अ श्टार्ट किया था है सबसे पहले यलो कलर को पिक करेंगे क्योंकि उन्होंने येलो कलर ही लिया है आई मेक अपके लिए और उसको मैं एक फ्लफी ब्लेंडिंग ब्रिश की हैल्प से ब्लेंड करूंगी चैसे उसके बाद है जो बर्गंडी शेड को लेना है और उसको प्रीज में अप्लाई करना है और तीदे देरे करके उसको भी ब्लेंड करना है और उसके बाद डार्क ब्राउन शेड को मैं मेरी पूरी आईलिट पे लगा लोंगी इसके बाद मैं मस्कारा लगा लोंगी उन्हें बहुत ही सिंपल साई मेकप किया है कोई काजल लाइनर कुछ नहीं अपलाई किया अनुश के बाद मैं लिप्स्टिक लगा लोंगी लिप्स्टिक के लिए मैं मिक्स एंड मैच करके लिप्स्टिक लगाऊंगी मैंने आपे अगर की लिप्स्टिक लिए है और जो मेकप डण्ट तो कैसा लगा आपको आज कर दो आप नीए कर सकते हैं बहुत ही इसंपल में किया है जाधा महनत नहीं करनी पड़ेगी आपको और जल्दी है जो प्यारा से मेकप लुक आपका हो जाएगा अगर आपको आज की वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज से प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स में और कमेंट करके जुरूर बताए कि आपको इंसाइड मेकप लुक कैसा मेकप लुक जुरूर करूंगी तो मैं में विलूंगी आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक केर और लब यू काईज